जय हिंद दोस्तों, आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे B.A 5th Semester में Political Science का जो आपका एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है, जिसमें आपका पेपर रद्द हो गया था। जो अगला पेपर है वो 27 तारीख को होगा, 2nd Paper Political Science का, ठीक है। इस क्लास में 301 का दोस्तों हम लोग पेपर एनालिसिस करेंगे, देखेंगे आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं, ठीक है। जितने भी प्रश्न आपके सही हुए रहेंगे आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं दोस्तों आपका पहला प्रश्न क्या पूछा था इसमें। देखिए पहला प्रश्न आपका पूछा था, इसे मैं थोड़ा बड़ा करता हूँ। देखिए पहला प्रश्न आपका पूछा था इसमें दोस्तों, किसी देश में तुलनात्मक राजनीति अध्ययन के लिए निम्नलिखित में से किसका अध्ययन किया जा सकता है। तो ध्यान से अगर प्रश्न को पढ़ेंगे तो पूछा क्या है, किसी देश में तुलनात्मक राजनीति अध्ययन करने के लिए निम्नलिखित यानी चार दिया है, किसका अध्ययन किया जा सकता है। तो राजनीतिक दलों का भी होता है, सेनाओं का भी और संसदों का भी होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसमें सही था, उपरोक्त सभी। चलिए दूसरा नंबर आपका क्या पूछा था, देखिए दूसरा नंबर प्रश्न आपका पूछा था, तुलनात्मक राजनीति केंद्रित होती है। तुलनात्मक राजनीति केंद्रित होती है भैया किस पर होती है, विषय वस्तुओं पर होती है, क्षेत्रों पर और देशों पर, ठीक है। प्रश्न नंबर तीन आपका पूछा है दोस्तों, बहुत ही ध्यानपूर्वक देखेंगे। देखिए तुलनात्मक राजनीति ज़्यादातर एक पद्धति जो केंद्रित है, विश्लेषण का कौन सा भाग, विश्लेषण का क्या भाग, तो इन दोनों भागों पर था, ठीक है। तीसरे का ऑप्शन नंबर सी सही था इसमें, ए और बी दोनों। चलिए चौथा नंबर प्रश्न आपका क्या पूछा था, ध्यान देंगे, सरकार और राजनीति के अध्ययन को क्यों नहीं अलग किया जा सकता है। ठीक है भैया, सरकार है और राजनीति है, इन दोनों को अलग क्यों नहीं किया जा सकता है। तीन ऑप्शन दिया है, पढ़ेंगे ध्यान से। सरकार और राजनीति समान रूप से महत्वपूर्ण है, ठीक है। राजनीति औपचारिक और अनौपचारिक दोनों संस्थाओं को अंगीकार करती है, बिल्कुल सही है। जिस प्रकार सरकार हम में से सभी के बारे में चिंता करती है वैसे ही राजनीति की, ठीक है, तो ये भी सही है। हमारा ऑप्शन नंबर देख लेंगे कौन सा सही है इसमें, ऑप्शन हमारा डी दिया है, ठीक है, उपरोक्त सभी सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चौथे का ऑप्शन नंबर डी सही था, ठीक है दोस्तों। ध्यान से पढ़ते चलिएगा, ठीक है। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा आपके कितने प्रश्न सही हुए थे, ठीक है। पांचवा नंबर प्रश्न आपका पूछा है दोस्तों इसमें, इनपुट आउटपुट, ठीक है, इनपुट आउटपुट को ध्यान मत दीजिएगा, यहाँ पर देखिएगा निवेश निर्गत, ठीक है, आपके जो बुक में दिया है निवेश निर्गत दिया है, ध्यान से इसे समझने के लिए, ठीक है। इनपुट आउटपुट आपको, अ, समझने के लिए भी दिया है, लेकिन निवेश निर्गत पर हम ज़्यादा ध्यान देंगे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। निवेश निर्गत दृष्टिकोण का स्रोत क्या है, ठीक है, निवेश और निर्गत यानी इनपुट आउटपुट आपको समझने के लिए दिया है, तो मेन पॉइंट हमारा क्या है, निवेश निर्गत, और इसका दृष्टिकोण का स्रोत क्या है ये पूछ रहा है। तो जो निवेश और निर्गत होता है यह राजनीतिक आर्थिक दृष्टिकोण होता है, ठीक है। पांचवें का ऑप्शन नंबर सी इसमें सही था आपका।
प्रश्न नंबर छः आपका पूछा है दोस्तों, जनमत एवं राजनीति से संबंधित अन्य पहलुओं के बारे में अध्ययन कौन सा राजनीति उपागम करता है? तो यहाँ चार ऑप्शन आपका दिया था, वन टू थ्री फोर, और इसमें पूछा था कि जनमत एवं राजनीति से संबंधित, ठीक है, अन्य पहलुओं के बारे में कौन सा अध्ययन उपागम करता है, राजनीति उपागम करता है। तो जो उत्तर व्यवहारवादी उपागम है और ऐतिहासिक उपागम है, ठीक है, ये दोनों क्या है भैया? ये दोनों आपके जनमत राजनीति से संबंधित, ठीक है, राजनीति के उपागम है। कौन कौन से? उत्तर व्यवहारवादी उपागम और ऐतिहासिक उपागम। हम देखेंगे हमारा कौन सा इसमें से सही हो जाएगा। दो और चार हमारा सही था, तो ऑप्शन हमारा सी में दिया है, ठीक है, दो और चार। चलिए छठवें का सी सही था, याद रखेंगे। सातवां नंबर प्रश्न आ गया आपका। सातवां पूछा था कि उदारवाद का सबसे आवश्यक सिद्धांत है। दोस्तों वास्तव में जो पॉलिटिकल का पेपर हुआ था वो काफ़ी टफ हुआ था, ठीक है, याद रखेंगे। जो तीन सौ एक का पेपर हुआ था वो भी टफ था, तीन सौ दो भी इसी तरह से आएगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो अच्छे से तैयारी करके जाइएगा, मैं और क्लास ला कर के आपको दूंगा, तो ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसी बेसिस पे मैं तैयारी कराऊंगा आपको। सत्ताईस तारीख को एग्जाम है, ठीक है। चलिए सातवां आपका प्रश्न पूछा है, उदारवाद का सबसे आवश्यक सिद्धांत है। उदारवाद का सबसे आवश्यक सिद्धांत स्वतंत्रता होता है, ठीक है, व्यक्ति की स्वतंत्रता। मैंने काफ़ी अच्छे से इस, इस प्रश्न को पढ़ाया था, ठीक है, व्यक्ति की स्वतंत्रता होती है। तो यहाँ पर प्रश्न से संबंधित क्या है, उदारवाद का सबसे आवश्यक सिद्धांत स्वतंत्रता होता है, ठीक है, याद रखेंगे। सातवें का सी ऑप्शन सही था। देखिए आठवां पूछा है, बहुत ही आसान प्रश्न था ये। एक व्यक्ति एक वोट का तात्पर्य है, तो एक व्यक्ति एक वोट का तात्पर्य होता है राजनीतिक समानता, ठीक है, आठवें का ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। प्रश्न नंबर नौ आपका पूछा था दोस्तों, किसने लोकतंत्र को बहुमत की निरंकुशता कहा था? रूसो, लिंकन, मेडिसन या फिर मिल। तो इन चारों में से कोई नहीं है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि जो लोकतंत्र की बहुमत की निरंकुशता कहा था वो डी टॉकविले ने कहा था। किसने कहा था भैया? डी टॉकविले, डी टॉकविले, डी टॉकविले ने कहा था। मैंने आपको पढ़ाया था, अगर आप अच्छे से पढ़े होंगे तो आपको याद होगा, डी टॉकविले ने कहा था, ठीक है, बहुमत की निरंकुशता, लोकतंत्र के, लोकतंत्र को बहुमत की निरंकुशता डी टॉकविले ने कहा था। लेकिन दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा कि आप लोग कौन सा इसमें से लगा करके आएंगे। तो सर ये मेरा प्रश्न गलत हो गया, कोई बात नहीं है। देखिए अगर ये प्रश्न आपका गलत हो गया है तो इसका नंबर आपको पूरा मिलेगा, ठीक है। आपको संस्था इस नंबर, इस प्रश्न का उत्तर का जो भी नंबर है, एक नंबर, डेढ़ नंबर जो भी होगा, दो नंबर, तीन नंबर, इसको आपका पूरा नंबर मिलेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। नवे का आप लोग कौन सा लगा कर आए हैं चारों में से ऑप्शन में से, ठीक है, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, दसवां नंबर देखते हैं आपका। प्रश्न नंबर दस क्या पूछा था, निम्नलिखित में से किसका विधि के शासन से घनिष्ठ संबंध है। तो मैंने काफ़ी अच्छे से पढ़ाया था इसको। जो विधि के शासन से घनिष्ठ संबंध है दोस्तों, वह आपका न्यायिक सर्वोच्चता का होता है, ठीक है। दसवें का ऑप्शन नंबर बी सही था। चलिए ग्यारहवां नंबर प्रश्न आपका पूछा है, बहुत ही आसान प्रश्न था ये भी, हालांकि ये प्रश्न मैंने नहीं पढ़ाया था, ठीक है। निम्नलिखित राजनीतिक दलों में से किस एक को विश्व में समाजवादी दलों के अग्रणी के रूप में वर्णित किया गया है? तो दोस्तों जो अमेरिका की डेमोक्रेटिक पार्टी है, ठीक है, ये क्या है, ठीक है, ये विश्व में सामाजिक दलों के अग्रणी के रूप में वर्णित है। अग्रणी मतलब समझ रहे हैं, सबसे पहले कौन था, ठीक है, सबसे पहले पार्टी कौन थी भैया, तो अमेरिका की डेमोक्रेटिक पार्टी थी। अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाए होंगे तो आपका ये ग्यारहवें नंबर का उत्तर आपका सही होगा, बी वाला, ठीक है, क्योंकि जो अमेरिका की डेमोक्रेटिक पार्टी थी दोस्तों, यह 1850 के दशक में आई थी, ठीक है। बाकी ब्रिटेन की और ये क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक पार्टी ये नाइनटीन सेंचुरी के बाद आई थी, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आपका बारहवां नंबर प्रश्न देखते हैं। बारहवां क्या पूछा है दोस्तों, देखिए बारहवां नंबर पूछा था, अवशिष्ट शक्तियां किस संघवादी व्यवस्था में राज्यों के पास होती है। ध्यान से पढ़ेंगे क्या पूछा है। जो अवशिष्ट शक्तियां हैं, ठीक है, संघवादी व्यवस्था में राज्यों के पास होती हैं, अमेरिका, भारत, स्विट्जरलैंड या फिर कनाडा। तो दोस्तों आपका जो इसमें स्विट्जरलैंड है, ठीक है, और कनाडा है, इनमें क्या है, अवशिष्ट शक्तियां संघवादी व्यवस्था राज्यों के पास होती है। हालांकि भारत के पास भी होती है, लेकिन जो भारत का अवशिष्ट शक्तियां हैं यह कनाडा से लिया गया है, ठीक है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर सी वाला इसमें सही था, ठीक है, तीन और चार, ठीक है, याद रखेंगे, स्विट्जरलैंड और कनाडा इसमें सही था, यानी बारहवें का ऑप्शन नंबर सी सही था, ठीक है। चलिए तेरहवां नंबर आपका इसमें प्रश्न पूछा था दोस्तों, ये भी प्रश्न मैंने पढ़ाया था, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो किसने लिखा था? कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो दोस्तों कार्ल मार्क्स और एंजेल्स ने लिखा था, इन दोनों ने मिलकर लिखा था, ठीक है, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। इसमें तेरह का ऑप्शन ए नंबर सही था। चलिए चौदहवां नंबर आपका प्रश्न पूछा है दोस्तों, मैं इसे थोड़ा बड़ा करता हूँ, ठीक है, अच्छी आप, आपको अच्छे से दिखाई दे। देखिए पूंजीवाद का आधार क्या है, तो इसको भी मैंने काफ़ी अच्छे से पढ़ाया था कि अगर पूंजी है तो भैया हमको लाभ कमाना है, क्या करना है, लाभ कमाना है। तो चौदह का ऑप्शन सी हमारा सही था इसमें, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, लाभ कमाने का मकसद होता है पूंजीवाद में, ठीक है। चलिए पंद्रहवां है आपका, पंद्रहवां नंबर प्रश्न पूछा था भैया आपका कि पूंजीवादी विश्व अर्थव्यवस्था से किस क्षेत्र को सबसे अधिक लाभ हुआ है? पूंजीवादी विश्व अर्थव्यवस्था से किस क्षेत्र को सबसे अधिक लाभ हुआ है? केंद्र, परिधि, अर्ध परिधि या कोई नहीं? तो दोस्तों इसमें मुझे थोड़ा डाउट लग रहा था, ठीक है, इसलिए मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ। ये जो तीनों ऑप्शन है ये क्या है? गणित का दिया हुआ है, ठीक है, केंद्र दिया है, ठीक है, केंद्र के ऊपर भैया क्या होता है, ये ये परिधि होता है, ठीक है। अब ये बीच में से काट देंगे तो क्या हो गया, ये हमारा जो इधर का रहेगा, इधर वाला, वो अर्ध परिधि हो गया। इसमें क्या पूछा है, पूंजीवाद विश्व अर्थव्यवस्था से सबसे अधिक लाभ किसको होगा? तो जो केंद्र में होगा वही लाभ होगा। तो इसमें पंद्रह का हमारा ए नंबर सही था, ठीक है। हालांकि दोस्तों इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ऑप्शन नंबर डी भी कितने बच्चे लगाए होंगे, ठीक है। तो इसका मुझे एग्जैक्ट हालांकि पता नहीं है, लेकिन मैं नाइन्टी परसेंट जो है ए वाला सही था, ठीक है, पंद्रह का ए वाला, केंद्र को ज़्यादा, क्योंकि दोस्तों हम जहाँ भी रहेंगे, हम अपने देश में काम करेंगे तो हम केंद्र में रहकर अपने देश का भला सोचेंगे, अपना भला सोचेंगे, ठीक है। तो जो भी होता है, जहाँ भी हम काम करेंगे, मान लीजिए जम्मू कश्मीर में काम करेंगे, उत्तर प्रदेश में रहेंगे, तो हमारा केंद्र कहाँ है, उत्तर प्रदेश का। तो अगर हम यहाँ से कमा करके आएंगे, ठीक है, जम्मू कश्मीर से, तो केंद्र हमारा कहाँ है भैया, उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो इस पंद्रह का ऑप्शन नंबर ए वाला इस तरीके से सही हो सकता है। बाकी आप लोग कमेंट करिएगा, ठीक है, जैसा भी होगा आप लोग कमेंट जरूर करेंगे दोस्तों। चलिए सोलहवां नंबर प्रश्न है आपका, लोकतंत्र शासन की प्रणाली है, ठीक है भैया, जिसमें अंतिम शक्ति निहित होती है। किसमें निहित होती है? लोकतंत्र शासन की प्रणाली है, ठीक है, जिसमें अंतिम अंतिम शक्ति निहित होती है, तो जनता में निहित होती है। ये भी मैंने अच्छे से पढ़ाया था, सोलहवें का ऑप्शन नंबर भी हो जाएगा आपका। सत्रहवां नंबर प्रश्न है दोस्तों, कार्ल मार्क्स, ठीक है, कार्ल मार्क्स के अनुसार पूंजीवाद है, ठीक है, कार्ल मार्क्स के अनुसार दोस्तों पूंजीवाद क्या है भैया, तो निम्न वर्ग को ऊपर लाना, ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस में सही था सत्रह का। चलिए अट्ठारह नंबर देखेंगे आपका क्या पूछा था, निम्नलिखित में से कौन लोकतंत्र के अभिजनवादी सिद्धांत से संबंधित नहीं है? मोस्का, पेरेटो, मिशेल्स। तो ये भी अगर आप क्लास देखे होंगे तो आपको पता होगा मिशेल्स था, अट्ठारह का ऑप्शन नंबर सी इसमें सही था। चलिए उन्नीसवां नंबर प्रश्न आपका था दोस्तों, उदारवाद मुख्यतः जोड़ है, उदारवाद किसका मुख्यतः जोड़ है भैया? इसमें ऑप्शन नंबर ए सही था उन्नीस का, ठीक है, अहस्तक्षेप, लाइसेज फेयर, समाजवाद। चलिए अगला प्रश्न आपका क्या पूछा था इसमें बीस नंबर, समाजवादी सिद्धांत नहीं समर्थन करता है। जो समाजवादी सिद्धांत है भैया, इन चारों में से किसका समर्थन नहीं करता है? तो उत्पादन के साधनों पर राज्य का नियंत्रण, ठीक है, और क्या दिया है, सामाजिक आवश्यकता के आधार पर उत्पादन, समाज सेवा का सरोकार, मुक्त एवं खुली प्रतिस्पर्धा। तो क्या पूछा है, समर्थन नहीं करता है किसका? तो भैया इसका समर्थन कहाँ करेगा? उत्पादन के साधनों पर राज्य का नियंत्रण कहाँ होगा? ठीक है, बताइए, अगर हम उत्पादन करेंगे तो उस पर राज्य का नियंत्रण कहाँ से हो जाएगा? मेरा नियंत्रण रहेगा, ठीक है। तो इसमें ये समर्थन नहीं करता है, बीस का ऑप्शन नंबर ए वाला, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका क्या पूछा है, इक्कीस नंबर। देखिए, अमेरिका के संघीय व्यवस्था में एक राज्य के अंदर एक नया राज्य गठित किया जा सकता है। क्या गठित किया जा सकता है, किसके द्वारा? तो दोस्तों जो संबंधित राज्य होगा वहाँ का, ठीक है, और जो अमेरिका की कांग्रेस है उसके सहमति के द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो सी वाला इक्कीस का हमारा सही था इसमें। प्रश्न नंबर बाईस आपका पूछा है दोस्तों, इकाइयाँ संप्रभु है। इकाइयाँ संप्रभु कहाँ है भैया? अमेरिका संघीय व्यवस्था में और भारतीय संघीय व्यवस्था में, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी सही था बाईस का। चलिए तेईस नंबर प्रश्न आपका देख लेंगे, इसमें क्या दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक सरकार की विशेषता है? ठीक है, ये तीन दिया है आपका तीन नंबर, और इसमें से पूछ रहा है कि संवैधानिक सरकार की विशेषता है। तो संवैधानिक सरकार की विशेषता क्या होती है भैया? तो यह कानून द्वारा संचालित सरकार होती है, ठीक है। यह व्यक्ति की ओर से सत्ता पर सीमाएं लगाता है, बिल्कुल सही है। इसमें राज्य का प्रमुख निर्वाचन होता है, क्या है, इसमें राज्य का प्रमुख निर्वाचन होता है, राज्य का निर्वाचन होता है प्रमुख, तो ये भी इसकी विशेषता है, ठीक है, संवैधानिक की। तो हम देख लेंगे हमारा कौन सा सही हो जाएगा इसमें से, सही उत्तर हमारा कौन है भैया? तो ए वाला सही है, एक दो और तीन, ठीक है, ए वाला सही हो जाएगा। चलिए चौबीस नंबर प्रश्न है आपका, विधि का शासन का तात्पर्य है, यानी जो विधि का शासन है भैया वो किससे तात्पर्य है हमारा, विधि का शासन। तीन नंबर दिया है आपका, पहले हम इसे ध्यान से पढ़ेंगे। संवैधानिक सरकार सबसे बेहतर सरकार है, क्या यह विधि के शासन से तात्पर्य है कि नहीं है? तो दोस्तों याद रखेंगे बिल्कुल है, ठीक है। यह सरकार के कार्यों पर सीमाएं लगाता है, बिल्कुल सही है, विधि का शासन लगाएगा भैया। कोई व्यक्ति या संस्था विधि से श्रेष्ठ नहीं है, ठीक है। कोई व्यक्ति है और संस्था है तो क्या वो विधि के शासन से बड़ा हो जाएगा? नहीं होगा भैया। तो क्या हो जाएगा आपका चौबीस का ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा, इसमें देख लेंगे, एक दो तीन कौन सा है, एक दो तीन हमारा इसमें नहीं दिया है, उपरोक्त तो सभी दिया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
चलिए 25 नंबर प्रश्न क्या है, 25 नंबर ध्यान देंगे। मैग्ना कार्टा गौरवशाली क्रांति और जॉन लॉक के लेखन ने ब्रिटेन के विकास में योगदान दिया। अगर आप बुक पढ़ेंगे दोस्तों तभी आप, अ, इसका उत्तर दे पाएंगे, ठीक है। बहुत ही ध्यानपूर्वक इसको पढ़ना है। देखिए दोनों अलग-अलग दो क्वेश्चन को मिला करके इसमें दिया है। क्या है इसमें, देखिए मैग्ना कार्टा गौरवशाली क्रांति है और इसमें क्या दिया है, जॉन लॉक के लेखन, ये दोनों को मिला करके पूछा है कि इन दोनों को मिला करके ब्रिटेन का जो, अ, विकास था उसके योगदान पर क्या प्रभाव पड़ा है या फिर कैसे प्रभाव पड़ा है, इस तरह से प्रश्न को पूछा है, ठीक है। तो 25 का हमारा ऑप्शन नंबर डी इसमें सही था, ठीक है, उपनिवेशीय नीति के रूप में, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही था 25 का। चलिए 26 नंबर देखेंगे आपका क्या पूछा था, सीमित सरकार का घनिष्ठ संबंध है। जो सीमित सरकार होती है उसका घनिष्ठ संबंध न्यायिक सर्वोच्चता से होता है दोस्तों, ठीक है। 26 का ऑप्शन नंबर बी बीस वाला सही था इसमें। चलिए 27 नंबर प्रश्न आपका क्या पूछा है, अवशिष्ट शक्ति किस राजनीतिक व्यवस्था में राज्य के पास होती है। फिर से पढ़ लेते हैं, जो अवशिष्ट शक्तियां भैया, ठीक है, राजनीतिक व्यवस्था में राज्य के पास होती हैं। तो यह राज्य के पास किसके पास होती हैं, अमेरिका और भारत दिया है, अमेरिका और स्विट्जरलैंड दिया है, भारत और स्विट्जरलैंड दिया है, भारत और यूके दिया है। तो दोस्तों इसमें ए वाला हमारा सही है, ठीक है, अमेरिका और भारत, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन को बहुत घुमा घुमा के पूछा था, बहुत ही टफ प्रश्न पूछा था, ठीक है, याद रखिएगा 302 का अभी ज़बरदस्त तरीके से तैयारी करके जाइएगा आप सभी लोग, ठीक है। 28 नंबर प्रश्न आपका पूछा था दोस्तों इसमें, निम्न में से कौन सा संसदीय प्रणाली की विशेषता नहीं है। तो ध्यान से पढ़ लेंगे। सामूहिक जिम्मेदारी, क्या यह संसदीय प्रणाली की विशेषता है कि नहीं है, तो यह विशेषता होती है, ठीक है, सामूहिक जिम्मेदारी याद रखेंगे, ठीक है। विधायी एवं कार्यपालिका में घनिष्ठ संबंध होता है, बिल्कुल सही है। प्रधानमंत्री का नेतृत्व भी करता है संसदीय प्रणाली, ठीक है। विशेषता इसमें कौन सा नहीं है, तो सरकार का निश्चित कार्यकाल, कहाँ से निश्चित कार्यकाल होगा भैया, 5 साल के बाद सब बदल जाएंगे, ठीक है, तो इसकी विशेषता नहीं होती है। ऑप्शन नंबर डी वाला सही था 28 का। चलिए आगे बढ़ते हैं, 29 नंबर, ये देखिए ये आगे आपका आएगा, ठीक है, मैंने क्वेश्चन पेपर को देखा है अभी ध्यान से। ये जो सामूहिक जिम्मेदारी है, ठीक है, ये भारत से संबंधित है, याद रखेंगे। प्रश्न नंबर 29 आपका पूछा था दोस्तों इसमें, निम्न में से कौन सा अमेरिकी प्रणाली का हिस्सा नहीं है, ठीक है, अमेरिकी प्रणाली का हिस्सा नहीं पूछा भैया, देखेंगे तो अमेरिका के पास क्या भैया, वीटो पावर है, ठीक है भैया। सामूहिक जिम्मेदारी क्या है, ये भारत के पास है, ठीक है, क्या है, भारत के पास है। और आगे पढ़ेंगे, सीनेटरियल शिष्टाचार ये भी अमेरिका के पास है, फिलिबस्टरिंग ये भी अमेरिका के पास है, यानी बी वाला इसमें दोस्तों का है हिस्सा नहीं है, कहाँ का, अमेरिका का, ये भारत का हिस्सा है सामूहिक जिम्मेदारी, ठीक है, 29 का बी वाला हमारा ऑप्शन उनतीस का बी वाला इसमें सही था, ठीक है, अमेरिका का हिस्सा नहीं है, याद रखेंगे। देखिए जो मैंने कहा ना, ये जो प्रश्न दोस्तों ये सामूहिक जिम्मेदारी है, यह तीन प्रश्न आपके इस पेपर में आया था सामूहिक जिम्मेदारी से, ठीक है। चलिए अभी एक प्रश्न और आगे आएगा। तीस नंबर प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा ब्रिटेन की न्यायिक प्रणाली की विशेषता नहीं है? ब्रिटेन की न्यायिक प्रणाली की विशेषता क्या नहीं है भैया? तो ध्यान देंगे हम, प्रशासनिक न्यायालय, क्या यह ब्रिटेन की न्यायिक प्रणाली की विशेषता नहीं है? तो प्रशासनिक न्यायालय बिल्कुल है भैया, ठीक है। न्यायिक समीक्षा का अभाव यह नहीं है, ठीक है। न्यायिक समीक्षा का अभाव कहाँ से होगा भैया, ये नहीं हो सकता है, ठीक है। तीस का ऑप्शन नंबर हमारा भी सही था। बाकी जूरी व्यवस्था भी कहाँ है भैया, ब्रिटेन में है। जूरी व्यवस्था का मतलब समझते हैं जो लगभग पच्चीस से पचपन साल के होते हैं, ठीक है, उनको चुना जाता है ब्रिटेन की जो वहाँ की इसे क्या बोलते हैं, अदालत, ठीक है, उसमें यह सहायता करते हैं अदालत के थ्रू में, ठीक है। बाकी मैं इसे समझा नहीं पा रहा हूँ आपको अच्छे से। बाकी जूरी व्यवस्था जो है बहुत अच्छी है वहाँ की, ब्रिटेन की, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो तीस का हमारा बता देते हैं आपको कौन सा इसमें हमारी विशेषता नहीं थी दोस्तों, तो बी वाला, बी वाला हमारा सही था इसमें तीस का, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए इकतीस नंबर प्रश्न क्या है भैया, इकतीस नंबर प्रश्न है आपका, राज्य केवल एक यंत्र है, ठीक है, जिसकी सहायता से एक वर्ग दूसरे वर्ग का शोषण करता है, यह कथन है। यह कथन किसका भैया, तो यह कथन है आपका कार्ल मार्क्स का, ठीक है, सी वाला सही था इकतीस का। चलिए अगला देखते हैं आपका बत्तीस नंबर क्या पूछा है, शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? शक्ति पृथक्करण, ठीक है, शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत का प्रतिपादन मॉन्टेस्क्यू ने किया है। काफ़ी अच्छे से आप लोग पढ़े होंगे इस प्रश्न को, ठीक है। प्रश्न नंबर तैंतीस आपका पूछा था दोस्तों, सकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ है। चार ऑप्शन दिया है और पूछा है भैया आपका कि स्व सकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ क्या होगा, तो कुछ भी करने की स्वतंत्रता होती, कुछ भी कर देंगे सकारात्मक स्वतंत्रता है तो नहीं करेंगे भैया, ठीक है, तो हमारा ये वाला गलत हो जाएगा। ये क्या दिया है, कुछ प्रतिबंधों के साथ स्वतंत्रता, कुछ प्रतिबंधों के साथ स्वतंत्रता, ये भी नहीं होगा। ये हो सकता है प्रतिबंधित रहित स्वतंत्रता, ये सही है, ठीक है। तैंतीस का सी वाला हमारा सही था इसमें, प्रतिबंध रहित स्वतंत्रता, ठीक है, कोई प्रतिबंध नहीं होता है सकारात्मक स्वतंत्रता का, ठीक है, याद रखेंगे। तैंतीस का सी वाला सही है इसमें। चौंतीस का प्रश्न आपका दिया है, चौंतीस नंबर प्रश्न दिया है, एक राज्य जो नागरिकों को अधिक सामाजिक सुविधाएं प्रदान करे कहलाता है, तो भैया कल्याणकारी राज्य कहलाएगा, ठीक है, चौंतीस का सी वाला सही हो जाएगा।
चलिए अगला आपका क्या पूछा, मैं इसे थोड़ा बड़ा करता हूँ। चलिए पैंतीस नंबर प्रश्न पूछा है, बहुलवादी महत्व देते हैं। जो बहुलवादी होते हैं भैया आपको किसमें महत्व देते हैं? तो वो समूह और संघ को महत्व देते हैं, ठीक है। पैंतीस का सी हो जाएगा। छत्तीस नंबर प्रश्न आपका क्या पूछा था, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण कल्याणकारी राज्य से संबंधित नहीं है? तो ध्यान से पढ़ लीजिएगा, सामाजिक सुरक्षा, राज्यविहीन व्यवस्था, लोकतंत्र और सामाजिक न्याय, ये चारों दिया था। और क्या पूछा था, कल्याणकारी राज्य की सॉरी कल्याणकारी राज्य से संबंधित नहीं है, तो राज्यविहीन व्यवस्था, ठीक है, यह क्या है, कल्याणकारी राज्य से संबंधित नहीं है, बिल्कुल नहीं होगा, राज्यविहीन कहाँ से होगा, ठीक है। चलिए छत्तीस का बी वाला सही था। सैंतीस का देख लेंगे, उदारवाद का मूल लक्षण है। उदारवाद का मूल लक्षण क्या होता है भैया, यह भी मैंने पढ़ा था, याद है कि नहीं? उदारवाद का क्या होता है, व्यक्तियों की स्वतंत्रता होता है, ठीक है। ये वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा सैंतीस का। चलिए अगला प्रश्न आपका क्या है, अड़तीस नंबर, ये भी आप लोग पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे? राज्य एक आवश्यक बुराई है, इसे मानते हैं मार्क्सवादी मानते हैं, व्यक्तिवादी, फांसीवादी या समाजवादी। तो दोस्तों जो व्यक्तिवादी होते हैं, ठीक है, राज्य एक आवश्यक बुराई है, इसे मानते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। अड़तीस का बी वाला सही था। चलिए उनतालीस नंबर प्रश्न आ गया भैया आपका, ध्यान देंगे। समाजवाद का मुख्य लक्षण क्या है? जो समाजवाद है उसका मुख्य लक्षण पूछ रहा है, तो समाजवाद का मुख्य लक्षण होता है सामाजिक आर्थिक न्याय, ठीक है। कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं दोस्तों, अगर आप इत्मीनान से दोस्तों जब भी परीक्षा दीजिए आप लोग, तो इत्मीनान से प्रश्न को पढ़ा करिए, ठीक है। पहले आप प्रश्न को पढ़ लीजिए, फिर उत्तर को भी ध्यान से पढ़िए, बिल्कुल एकाग्र मन से पढ़ेंगे तो तभी आप उत्तर दे पाएंगे, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं। चालीस नंबर प्रश्न आ गया आपका, मुक्त श्रम की व्यवस्था संबंधित है। जो मुक्त श्रम है ये भी मैंने पढ़ाया था, याद है कि नहीं आप लोगों को? मुक्त श्रम की व्यवस्था संबंधित है, तो मुक्त श्रम की व्यवस्था उदारवाद से संबंधित है, ठीक है भैया। चालीस का ये वाला सही था। चलिए इकतालीस नंबर आ गया, इकतालीस नंबर देखेंगे, लोकतंत्र किस सिद्धांत पर आधारित है? बताइए, लोकतंत्र किस सिद्धांत पर आधारित है? तो राजनीति संप्रभुता पर आधारित होता है लोकतंत्र, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इकतालीस का। बयालीस नंबर दोस्तों दिया है, आलिंगार्की यानी अल्पतंत्र का लौह कानून सिद्धांत किसने दिया था? तो यह सिद्धांत आपका दिया था दोस्तों मिशेल्स ने, ठीक है, सॉरी बयालीस का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, ठीक है, मिशेल्स। जो अल्पतंत्र है लौह कानून, इसको किसने दिया था भैया? मिशेल्स ने दिया था। बयालीस का ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है।
चलिए, कभी-कभी हमको भी पढ़ने में मिस्टेक हो जाता है तो थोड़ा एडजस्ट करिएगा, ठीक है। चलिए तिरालीस नंबर प्रश्न आ गया है, आर्थिक कार्य की स्वतंत्रता होती है समाजवाद से, पूंजीवाद में, व्यक्तिवाद में या अराजकतावाद में। ये भी पढ़ाए थे, याद है कि नहीं? आर्थिक कार्य की स्वतंत्रता किसमें होती है भैया? तो पूंजीवाद में होती है, ठीक है। तिरालीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए चौवालीस नंबर प्रश्न आ गया आपका, इसे मैं थोड़ा बड़ा करता हूँ। देखिए पूंजीवाद अंतिम चरण है, पूंजीवाद किसका अंतिम चरण होता है भैया? ये भी पढ़ाए थे, याद है कि नहीं आपको? याद है तो याद है सर, कोई बात नहीं है। चलिए डी वाला सही था इसमें, ठीक है। पूंजीवाद का अंतिम चरण साम्राज्यवाद होता है। चलिए कोई बात नहीं है। पैंतालीस नंबर प्रश्न आपका आ गया, ध्यान देंगे यहाँ पर, पारंपरिक उदारवाद का चरित्र है, बताइए जो पारंपरिक उदारवाद है इसका चरित्र कैसा है भैया? तो तटस्थ है, याद है कि नहीं? अगर आप क्लास किए होंगे दोस्तों तो लगभग लगभग कि आ, दस से लगभग बीस क्वेश्चंस के बीच में दोस्तों आ, जो मैंने पढ़ाया था आया था, बाकी ज़्यादा नहीं आया था। तो मैं प्रयास करूंगा और अच्छे से आप लोगों को पढ़ाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्लास तो दोस्तों सत्ताईस को है, अगला पेपर तो काफ़ी अच्छे से पढ़ा जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए पैंतालीस का डी वाला सही था हमारा। चलिए छियालीस नंबर प्रश्न आपका दिया है इसमें, निम्नलिखित में से कौन से देश में दोहरी नागरिकता के साथ संघीय प्रणाली है? तो बिल्कुल आसान प्रश्न था ये, स्विट्जरलैंड है, ठीक है, छियालीस का। चलिए अगला प्रश्न आपका देखिए, यहाँ पर मैंने कहा था ना बहुदलीय जो बहुदलीय प्रणाली है और जो जनमत संग्रह है, ठीक है, सामूहिक जिम्मेदारी है, यहाँ पर आपका दिया गया है, ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। और देखिए मैं बहुत ही आसान प्रश्न था ये, मैं इसे आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। देखिए सैंतालीस नंबर प्रश्न आपको बहुत ध्यान से देखिएगा, मैं यहाँ पहले उत्तर आपको दिखा देता हूँ, पहले प्रश्न देख लीजिए आप, पहले मैं प्रश्न दिखा देता हूँ आपको। देखिए प्रश्न इसमें दिया है, सामूहिक जिम्मेदारी, बहुदलीय प्रणाली, जनमत संग्रह, कानून की उचित प्रक्रिया। जो डी वाला है ये डी वाला यूएसए से संबंधित है। कैसे? बहुत ही आसान था, देखिए मैं आपको समझा दे रहा हूँ कैसे। देखिए जो डी वाला आपका दिया है, सही उत्तर का चयन करें, तो सही उत्तर में जो लास्ट में देखिए आपके जो डी वाला है दोस्तों दूसरे से संबंधित है, ये हमारा एक उत्तर तो पहले ही मिल गया, ठीक है। डी वाला हमारा किससे संबंधित था? तो यूएसए से संबंधित था। बाकी हमारा किससे संबंधित था? तो सामूहिक जिम्मेदारी दोस्तों इसमें क्या है, सामूहिक जिम्मेदारी हमारा यूनाइटेड किंगडम से था, ठीक है, याद रखेंगे भारत का जो सामूहिक जिम्मेदारी है यूनाइटेड किंगडम से लिया गया है, यूके से, ठीक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे।
और जो बहुदलीय प्रणाली है यह कहाँ पाया जाता है भैया? तो यह भारत में पाया जाता है। बहुदलीय प्रणाली का मतलब ढेर सारी पार्टियाँ, ठीक है, याद रखेंगे। बहुदलीय प्रणाली भारत में, सामूहिक जिम्मेदारी कहाँ है भैया? यूनाइटेड किंगडम से लिया गया है हमारे भारत का। तो हमारा क्या हो गया, कंफ्यूज हो रहे हैं आप लोग। देखिए जो ए वाला है भैया वो आपका तीसरे से सही है, ठीक है सर। अगला बताइए, जो बहुदलीय प्रणाली है बी वाला, बी वाला हमारा क्या है भैया? भारत से हो गया, ठीक है सर। अगला बताइए, तो मैंने पहले ही आपको बता दिया है डी वाला दूसरा है, तो डी वाला यहाँ लिख लेंगे दूसरा है। कौन बचा? जनमत संग्रह किससे बच गया भैया? यहाँ कौन बचा है? जनमत संग्रह स्विट्जरलैंड बचा है, ठीक है। तो जनमत संग्रह हमारा यानी सी वाला हमारा क्या हो जाएगा भैया? ए बी सी वाला हमारा चौथे से। देखेंगे हमारा कौन सा सही है, तो इसमें कौन सा सही है? A three B one C four और डी टू, यानी सी वाला हमारा दोस्तों इसमें सही था, ठीक है। याद रखेंगे जो सैंतालीस नंबर प्रश्न था आपका दोस्तों, सी वाला बिल्कुल सही था, ठीक है, याद रखेंगे सी वाला। मैं एक बार लगा देता हूँ या सी वाला, ठीक है, लगा लीजिएगा आप लोग। प्रश्न नंबर अड़तालीस दोस्तों आपका पूछा था, बहुत ही ध्यानपूर्वक देखेंगे दोस्तों। इस टाइप के अगर आपके एग्जाम में प्रश्न आते हैं तो इत्मीनान से दिमाग को एकाग्र करके पढ़िए, बहुत ही आसान होते हैं ऐसे प्रश्न, ठीक है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? चार ऑप्शन दिया है और पूछ रहा है कौन सा सही है। इस टाइप के क्वेश्चन दोस्तों इत्मीनान से पढ़ेंगे तो एकदम फट से आंसर दे देंगे, ठीक है। केवल क्या करना होता है आपको, दिमाग लगाकर ध्यान से पढ़ना होता है। अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो उत्तर दे देंगे। पहला क्या पूछा था, पहले हम प्रश्न को दिमाग में रख लेंगे, एक सही है, इन चारों में से एक सही है। तो एक समाजवादी राज्य यथास्थिति का समर्थन करता है, क्या यह करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा भैया। एक समाजवादी राज्य भूमि एवं खानों का राष्ट्रीयकरण करना चाहता, काहे करेगा? बिल्कुल नहीं कर पाएगा, ठीक है। सी वाला क्या था, एक समाजवादी राज्य स्वभावतः प्रजातंत्र का विरोधी है, क्या विरोधी होगा? नहीं होगा, ठीक है, बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। डी वाला हमारा सही हो जाएगा। एक समाजवादी जो राज्य होता है मुक्त व्यापार का समर्थन करता है, बिल्कुल सही है, ठीक है। अब कैसे सही है भैया ये भी जान लीजिए। आप कोई भी व्यापार करते हैं अपने यहाँ, ठीक है, अपने राज्य के अंदर, तो क्या आपको राज्य जो राज्य का जो उच्च होता है, जो भी हो राज्य, जो आपको जो भी यहाँ पर आप व्यापार करेंगे उस पर इंटरफेयर करेगा राज्य? बिल्कुल नहीं करेगा, क्योंकि आप जो टैक्स देंगे वो राज्य को ही देंगे, तो राज्य को लाभ होगा नहीं होगा? तो राज्य क्या करता है, मुक्त व्यापार बिल्कुल आप कर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अड़तालीस का डी वाला सही था इसमें।
प्रश्न नंबर उनचास आपका पूछा था दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उपकरण नहीं है? तो आरंभक, जनमत संग्रह और लोक निर्णय क्या भैया ये प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उपकरण होते हैं, ठीक है। सार्वभौम वयस्क जो मताधिकार होता है यह प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उपकरण नहीं होता है, ठीक है। ये भी प्रश्न मैंने कराया था दोस्तों, जब मैं शुरू में क्लास कराया था तो इस टाइप के प्रश्न मैं पढ़ाया था आपको। पचास नंबर प्रश्न है आपका, लोकतांत्रिक केंद्रीकरण किस देश से संबंधित है? क्या पूछा है? लोकतांत्रिक केंद्रीकरण किस देश से? अमेरिका, कनाडा, चीन या स्विट्जरलैंड? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा चीन, ठीक है। पचास का ऑप्शन नंबर सी वाला सही था। दोस्तों अपने दोस्तों के इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, ताकि वो भी देख लें कि उनका कितना प्रश्न सही था। बाकी कमेंट में आप लोग कमेंट करिएगा और पंद्रह नंबर जो मैंने बताया क्वेश्चन उसको ज़रूर कमेंट करिएगा, ठीक है, क्योंकि वह प्रश्न ही गलत दिया था बोर्ड। तो बाकी आप लोग उसमें क्या आप लोगों की राय है कमेंट में ज़रूर करिएगा। बाकी उसका नंबर आपको मिलेगा पूरा, ठीक है, याद रखेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।